सच में बता रहा हूँ, जो कूलर हमने बनाया है heater cooler, देख रहे हैं अब रेड हो गया है।
Technical jugad.
हम इस कूलर को, सामने वाले कूलर को room heater बनाने के लिए ये कुछ कॉइल की ज़रूरत है। ये पहले मैंने वाटर heater बनाया था, ये भी कॉइल की ज़रूरत पड़ेगी और कुछ वाशर वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी और इस टाइप से दो बीट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। दो मोटी लकड़ी की बीट आप ले लीजिए, जिसमें छोटी कील होती है वो आधा घुस जाए आधा बाहर रहे, जिसके मदद से हम कॉइल को फंसा सकें। ठीक है, तो आपको दोनों बीट को कूलर के हिसाब से नाप लेनी है, नाप के काट लेनी है। काटने के बाद ऊपर नीचे अच्छी तरीके से देख लीजिए वो सही तरीके से फिट हो रहा है या नहीं। और एक बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, जो जाली है जाली बाहर ना निकले ताकि हमारे कॉइल से टकराए ना, और नहीं तो हमको शौक लगेगा। इसीलिए जाली को अंदर जुगाड़ में लगा के बांध दीजिए। बांधने के बाद आपको करना ये है, जो दो लकड़ी के बीट थे उसको इतनी अच्छी तरीके से जाली पे या जाली पे या कूलर के सामने वाले फ्रंट में किसी भी जुगाड़ से आप बांध लीजिए। उसको इतनी टाइट बांधे कि हम जब कॉइल उसमें फंसाएंगे तो उसमें ज़रा सा प्रेशर लगेगा तो वो उसकी मदद से खिंचाए ना। तो हम अच्छी तरीके से ऊपर नीचे वाले को दोनों को बांध ले। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, टाइट रहे नहीं तो खिंचा जाएगा, आपका मेहनत पूरा बर्बाद हो जाएगा। ठीक है, तो आप देख रहे हैं इस तरीके से बांध लें। इस वाले बीट को हमने ऐसे ऐसे कर लिया है। ऐसे ऐसे फंसाने के बाद यहाँ से लेके ऊपर तक ये वाली जो कॉइल है, ये जो heater की कॉइल है, heater की कॉइल को ऐसे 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 जिग-जैग करके यहाँ से लास्ट तक ऐसे करके हम फिल कर देंगे। फिल करने के बाद आपको दिखाते हैं पूरा कंप्लीट करके। तो सबसे पहले आपको को जो कॉइल है, कॉइल की मदद से मार्किंग कर ले लकड़ी में कि कहाँ कहाँ पे कॉइल लगेगा और कहाँ पे कील गड़ेगी। कील मार्किंग करने के बाद आपको बीट को एक एक करके निकाल लेनी होगी बाहर। और बीट को बाहर निकालने के बाद आपको छोटी-छोटी कील लेनी है और जहाँ पे आपने मार्किंग किया है, जहाँ पे आपने मार्किंग किया है उस मार्किंग पे आपको कील को आधी आधी ठोक लेनी होगी। दोनों बीट पे, ऊपर नीचे वाली दोनों बीट पे ठोक के उसको अच्छी तरीके से वापस उसको लगा देना है। लगाने के बाद आपको आगे देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा। उससे पहले आपको अगर वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलती रहे। और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और आप वीडियो आराम से देख सकें। तो हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोनों दोनों बीट में हमने कील को अच्छी तरीके से ठोक लिया है। ठोकने के बाद उसको बहुत ही अच्छी तरीके से, मतलब कि ज़रा सा भी उसमें ढीलापन ना हो। अगर ढीलापन होगा तो जो कॉइल है, कॉइल दोनों लकड़ी को खींच लेगा और आपका सारा मेहनत बर्बाद हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छे तरीके से कॉइल को जाली पे बांध दीजिए। बांधने के बाद आपको करना ये है कि आप कॉइल ले लीजिए। कॉइल आपको एक सिंगल कॉइल पे ले लेनी है और ऊपर से लेके नीचे वाले कीलों की मदद से ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके आपको उसमें जिग जैग करके बना देना है, ताकि उस साइड सेकंड साइड से हवा आए तो इस साइड हीटिंग के थ्रू से पास होके इस साइड पे आए। तो हमने दूसरा कॉइल भी ले लिया है। दूसरा कॉइल लेने के बाद हमने जॉइंट कर दिया है। जॉइंटर के पास आप अच्छे से ध्यान रखें कि वो जाली पे टच ना हो और उसको जिग जैग करके हमने पूरा फिल कर लिया। फिल करने के बाद हमको करना यह है, और आप एक अच्छे जो उसमें heater पे आप वायर लगा रहे हैं उस पर कृपया अच्छा क्वालिटी का वायर लगाएँ। तो हमने जो लिया है एक कॉपर का <clears throat> केबल लिया है, जिसको दोनों तरफ से छील के दोनों सिरों पे हमने लगा दिया है, कॉइल के दोनों सिरों पे लगा दिया है। दोनों सिरों पे लगाने के बाद आपको कॉइल को ऊपर ले जाना है। ऊपर की तरफ से कोई सी भी एक कनेक्शन दे देनी है। मैंने एक्सटेंशन बोर्ड का इस्तेमाल किया है, हमने कूल, कूलर से ही कनेक्शन नहीं दिया है, क्योंकि कूलर में जो है पावर आएगा, आधा मोटर ले लेगा, आधा जो है ये हमारा कॉइल ले लेगा, तो वो ज़्यादा तेज चल नहीं पाएगा, इसलिए हमने उसको अलग कनेक्शन दिया अलग बोर्ड से। तो आपको आपको ऊपर एक दूसरे बोर्ड से कॉइल को कनेक्शन देनी है। फिर उसके बाद आपको
ये हमारा बन के तैयार हो गया प्रोजेक्ट। हमें पता नहीं है ऊपर का जो मेन कनेक्शन है वो डायरेक्ट heater से दिए हैं अपन, और ये वाला कनेक्शन है जो डायरेक्ट कूलर पे गया है, ठीक है। तो हमें पता नहीं है अभी ये कैसा काम करेगा, क्या काम करेगा। आप देख सकते हैं वायर किया है, जो नाइक्रोम की वायर है आप देख सकते हैं गई है कॉइल वाली, ऐसे जिग जैग करके इसको मैंने फिट कर दिया है। अब यहाँ से देखते हैं गर्म हवा आती है कि नहीं। हंड्रेड परसेंट मैं आपको बताऊँगा कि ये हवा आ रही है अच्छी गर्म कि नहीं, तो देखते हैं क्या होता है। पहले तो अपन इसको पावर दे देते हैं, पहले अपन कॉइल की पावर दे दिए। अब आवाज़ आवाज़ सुन सक रहे होंगे की आवाज़ आ रही, इसका मतलब कॉइल जो है आप देख सक रहे हैं हल्का हल्का जो heater है रेड भी हो गया है। मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, हमें यहाँ तक गरम गरम आने लगा, बट अब कूलर हम ऑन करते हैं उसके बाद देखते हैं क्या होता है। ऑन करेगा इस, देखो मैं बटन अभी यहाँ पे, मेरे भाई सच में बता रहा हूँ ये गर्म हवा दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे हीटिंग आ, ही, हीट हो रहा है और उधर से हवा आ रही है पास, इसके थ्रू आ रही है, इसलिए हीट हो रहा है। हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, लेकिन अब घर पे इसको ट्राई ना करें। ये मैं experiment कर रहा था काम करता है या नहीं, लेकिन हंड्रेड परसेंट यह काम कर रहा है। आप कॉइल थोड़ी ज़्यादा वाट का लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। सच में बता रहा हूँ, जो कूलर हमने बनाया है heater कूलर अच्छा काम कर रहा है। मेरे को विश्वास ही नहीं था कि इतना अच्छा काम करेगा, बट मैंने जो बनाया हमारी मेहनत रंग लाई। तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है। रूम को काफ़ी तरीके से, काफ़ी अच्छे तरीके से गर्म कर रहा है ये। मैंने इधर।